हलो डियर्य विवार्स विवार्स, हलकम बैक कहानी की शुरूआत होते हैं मैरी ब्यूटिफुल सी सुरूमीन से जुकि कोलपए केहती है फाइनली तुम आ गई हो चाहे ना तो तुम तुम्हारे लुशीन से तुम मिलने वाली हो ना और यहाँ पर शुमीन तीन साल पहले के बातों की आत करती है जहाँ पर वो लुशीन के साथ इंटीमेट होती हैं दोनों काफी ड्रंक होते हैं इनका वन नैट स्टैंड होता है और मॉर्निंग में लुशीन जब सुमीन को देखने चाता है तब वहाँ पर रेपोर्टर्स आ चाहते और कहते हैं आप इस लड़की के साथ इस रूम में वो देख लुशिन गुस्से में कहता है मेरे साथ इतना बड़ा धोका इतना बड़ा गेम फीरांगे जहां शुमीन की सोतेली मा के हैती है में ने तो तुम्हारे लुशिन के साथ के मैड सेटिफिकेट को भी कर लिया है यह सुन्ते शुमीन गुस्से में अपने पढ़ाई कलेवां से आप चली जाती है वह आपस देखते शुमीन को जहापर रही सारी बात याद करती है लिके शुमीन की ति क्या हुआ फिर से तुम किसी ब्लैंडेट पर चाहरी हूं पाहली कहती हां लास्ट टाम ज से सबक सिखा दूंगी तुम उसका एड्रेस भीजो और कॉल रख कर खुछ से कहती है सुमीन चले हेल्प की जाए आगे हम सी देखते लुशीन का जहां पर वो रिस्टार्ट में आता है और तभी उसकी टेबल पे का 6 नंबर प्लेट नीचे गिर जाता है और उठाने के बा तो के बास लड़की को अपनी वाइफ नहीं मानता कि हम सीन देखते हैं जा पर शुमीन आ जाती और लुशीन को देख अपने मन में कहती कितना ज्यादा होड है क्या नहीं यह तो वही होटेल भी है और वही टेबल नंबर भी 9 इस कमिने को मैं अभी बता आती हूं लुशी को पाहने के लिए सब कर रही हो इन गुस्से में कहती है रहा टेबल नंबर 9 और तुम भही होना जो कि मेरे बेस्टी के पैसों पर एश कर रहा था तुम अपने बिल भी पे नहीं कर सकते और यह आपर सब की बाते बनाने लगता है इस पर लुशीन कहता देखो लुक कंपन कि तुम पास हो चुकि हो तुमने मेरा अंटेंशन पाल लिया इस पर सुमें कहती ऐसी कोई बात निर्वास चाने लगती कि तब यह गिरने वाली होती कि लुशीन इससे पकड़ लेता है और कहरे तुम्हारा नेकलिस तुम्हें काफिस दा सूट कर रहा है बिल्कुल ली ट चेकर लिया वह मिस समझकिया तुम्हें मुझसे प्यार हो गया है ना खराइब कर देखो मेरे और मेरे वाईफ की बीच में को भी इमोशनल रिष्टा नहीं है और मैं यह ब्लेंड टेट पर नहीं आया था लेकिन तुम चाहो तो रॉने और तुम कर सकते है तुम कमीने और वाँ से किसे में चली जाती है और तभी वहां पर वेट रहाती है और कहती मिस्टर लुशीन टेबल नंबर 6 में सही करती थी यह तो 9 हो गया है लगता है उन्होंने आपको गलस समझ लिया कहता है कोई बात नहीं तभी वहां पर सेकेट्री डिवास की पेपर लिकर आता है फिलांगे शेन देखते लुश्व के घर का जहां पर लुश्व के लिखता है साइण करो तुम त्मिया क्या कर रही हूं उससे लिए तुम्हें गार कर करूं घर अगई तुम काफि स्था बाट नहीं वैसे क्या साइन करना है लुशिन कहता है तुम्हें साइन ने करना डोंट वरी वेसे लड़की कहा गई चाने तो इतनी इपॉर्टेंट भी नहीं है हम बाते करते हैं शुमिन गुस्से में कहती तुम बेश्रम तुमारे घर में कितनी लड़किया है तुम तो एक तम क्यूट लगती हो बिल्कुल वाली बिल्ली जैसी वैसे हम दूसरी बार मिल रहे हैं इस पर शुमिन कहती क्या बस दूसरी बार उन कहता है हां फर्स टाइम मॉर्निंग में और सेकंड टाइम यहां तो फिर मुझे अपना नाम बताओं मेरी प्यारी जंगली बिल्ली और यहां पर वो कीस कर दी रहा है औ तुम्हारी कंपनी में चौब करूगी असे गुसे में चलि जाती है तब ही लुशिन काल करतार के हैट इस पारसल को शुमिन के पास पहुच आ दो जहाँ पर शुमिन को पता चलता है कि उसका बॉस तो लुशीन है वो देकर काफी शाक हो जाती और वहाँ लुशीन आख मरकर चला जाता है यह सारी फ्लेटिंग देख कर लुशी काफी तदा गुस्सा हो जाती है मैं तुमें वार्निंग देती हूँ अपने लोकला सरकते की ढैनी और यहाँ पर में जॉप लिया ही और यहाँ पर शुमिन के डिजान है सबस्क्राइब कर सब sujet हो जाते है कि सिंद देखते हें जहाँ पर शुमिन के हैं तुम फिरLED मेरे घर सिधा मेरे ओफीस में यहाथ हाँ जब मैं क्लास 10 में था तब मैंने अपनी फ्रेंट की डूपतीवी कंपनी में इन्वेस्ट किये थे मैं ने खरिद लिया था और मुझे नहीं पता था कि एक दिनी कंपनी नंबर वन कंपनी बन जाएगी पूरे कंट्री में और यह मेरी कंपनी है शुमिन कहते हैं लुषिन कहते हैं तुम ने क्या तुम मेरी किया और तुम भाग जाती है और उसके पीछे लुषिन में भागने लगता है वह उसे लुषिर रोकते हैं कि हम लुषिन चले लुषिन कहते हैं मेरे पास टाइम नहीं हटों यहां से लेकिन वहां से सुधिक होती है और चाहिते हैं हमेरा हस्ब्रेंट कि मेरे बीटें कि के आप नहीं है लेकिं डूंट औरी मैं बढ़ through मेरी बड़ी पार्टी में कल आओ मैं भी देखते हूं क्यों मेरी बहु को मना कैसे करता है इस पर शुमिन के लेकिन कुछ नहीं तुम आ रही हो और यह पर कॉल को रखती है थी तब शुमिन कितब में क्या करूं मेरी जॉप को खोना नहीं चाहती फिर आंगे हम से लुशीन का जह क्या हूँ मॉम कहती है शुमिन तुम्हारी वाइफ है मैं कुछ भी नहीं चानती कल पर यह पार्टी है और तुम मेरी बहुत से मिलोगे तुमने उसे गुसर दिलाया है न तुम्हारे जैसे वह घर नहीं आई कहता है मॉम मैंने आज तक अपनी दोखे बास वाइफ का फेस नहीं दिखा मैंने उसे गुसर नहीं दिलाया है तुम्हारी चाहिए था तो क्या मुझे जेंटलमैन का नंबर मिल सकता है और तभी वहाँ पर लुशीन आता है और कहता है वो जेंटलमैन में हूँ चुम्हारी दुन्या के सामने में उस का लालची फेस दिखा ने वाल हूं तो फिर चलो मेरे साथ शुमिन गुसे में कहती बत्तमिस कहेंगे हटो यहां से और वहां से गुसे में चली जाती है एक लुशिन कहता है कमालिच जब भी मैं अपनी वाइफ का नाम लेता हूँ यह गुसा हो जाती है अच्छा यह जेलेस हो जाती है फिर आगे हम से देखते हैं बड़े पार्टे का जापर लुशिक कहती सबसे कि वो लुशीन की वाइफ है और यह बात शुमिन कहती तुम्हें नहीं पता वो उनकी वाइफ दीन साल से अवाड कहती तो फिर तुम उनकी वाइफ कैसे हो सकती तुम तो यहाई हो ना लूसी गुसे में कहती तुम तुम मिस्ट्रेस होना मिस्टर लूशीन की तो फिर जबान संभल के बाते को मैं उनकी वाइफ हूँ यह से उनका सुमिन गुसे में कहती हां मैं उनकी मिस्ट्रेस हूँ Lucy के थी, तुम्हारे इतनी हिम्मत मेरी मैन के बेट पर जाने की? और आप उसे मानने चाहते, उसके इंसल्ट करती कि तबे शुमिन सुमन के ते गुस्से में, Lucy तुम चांथिए कि तुम मिस्टर लुशीन की कुछ ने लगती तो यमस्की लवर होना तो फिर में divorce नहीं दोंगी अब तड़ अपने प्यार के लिए फिर सुनते हैं गुस्विजिन के उपर drink फेक देती हैं इस पर शुमिन भी गुस्विजिन में उसकी उपर drink किरा देती है और तब वहाँ लुशिं के मौम मातर जी सब क्या हो रहा है वो लेकिन तुम ने मेरी बहु का प्रशाण करने के बार में बूल जाएं फिर आंके शुमिन के भी वडिता शुमिन के बीटा थैंक खराब हो चुका है ना विलत नहीं ले सकती MUR्शिन के गरेष्ट के महँं को सबस्क्राइब बेटा जो कुछ मेरा है वो सबकूष तुमारे ही तो फिर जल्दी कर मेरा बेटा आरहा होगा उसने कहां तें कि आप पार्टी में लेटा है तो कि कोई मीटिंग थी और तभी हम जिन दिकते हैं लुसी कहता है क्या हुआ क्या हुआ रूशी कहते है मैं रही हिमत नहीं है बता काफिए लगते हैं तुम्हार जित दीखा ना मेरे पास ना आने का और फिर मेरे पास आजाना तुम कमाल की हो आप ज्यादा मस सोच विस्टे न गुष्णे में काफ़ी क्यूट लगती हो फिर सब कुछ ना टक तुमने मुझे खुद की तरफ अट्रेक्ट करने के लिए किया ना को राचुलेशंस तुम जीच चुके हो मुझे तुमसे प्यार हो गया है शुमीन कहते है शर्म करो तुम्हारी वाइफ है और तुम लुशिन कहते है मुझे पसंद नहीं है उसका नाम है सुटीन शुमीन कहते है शुमीन नाम है उसका लुशिन कहते है जो भी हो अगर मेरे मुझे मना नहीं किया होता न तो यह मुझे कपकर डिवास दे चुका होता वो तुम से 3 सालों से दूरे उसे तुम में कोई interest नहीं है पर लुषिन कहता है ये बुरा लगा ना मेरे लाल ची सुसुराल वालों की बारे में जानने की बात लेकिन डोन्ट विर्य डिवास के बाद मैं तुमसे शादी कर लूँगा शुरमिन कहती जो करना है करो इसमें लुषिन कहता है ओके और यहाँ पर शुरमिन को किस करने लगता है और दभिवा लुशुन के मामातर के ह है दिल लगते है मेरी बेटे बहु की बीच में सब कुछ ठीक होका आ है दोलो यहाँ से और चले चाहती की तब भी शुर्मीन लुशुन को थपड़ मारती है लुशिन कहता है यह सब क्या है शुमिन कहती शादी शुदा होकर यह सब करना मैं किसी की मिस्ट्रेस बनना नहीं चाहती शुमिन रेता मैं बनने भी नहीं दूँगा मैं सच में तुम से प्यार करता हूँ तो मैं सच पता चल जाएगा और तभी यहाँ पर शुमिन का फोन र प्यार करती हो नो तो फिर तुम किसी और मैंस का नाम भी नहीं ले सकती नहीं सोच सकती हो इस डॉगी मैंसे बात मत करना इस पर शुमिन के तो डॉग नीबल की नबर का गधा भी है एक नबर का दो के बार से एक नबर का कमीना है लुशिन कहता है हां उससे दूर है न समझी हुआ विसके नाम के अनॉस्मेंट होती हुआ उसका नाम है इसका मतलब ही मेरी वाइफ है इस पर शुमीन कहती है मैं नमर वन डिजाइनर हुँ हुआ अंध रात की पार्टी में आपको टाइम पर जाना है तुम्हारा काम काफी ज्यादा बेस्ट है इस पर शुमीन के हैती यस अब हम सी देखते पार्टी हॉल का जहां पर कैट आए की पेंडेंट को दिखाया जाता है वो डिजाइंस देखकर लुषिन के हताई से देखकर तो मुझे मेरी प्यारे बिले की याद आ रही है और यहाँ पर शुमीन को याद करता है फी वहाँ बर इस लरकीनी डिजाइंस को चोड़ी किया इसलिए वो नहीं आई होगी वो थी सिन्दक lle जापर गुंड़ा कहता है ठीक से ब्रेक फेल करना तब दूसरा गुंड़ा कहता है डोंट वरी लुशीन तो मर नहीं वाला है और यह सारी बात यह सुमिन शुन कर काफी शौक हो जाती है और तभी वहाँ पर उसे फोन आता है लुशीन का लुशीन कहता है तुम कहा हो और य में के स्टी भागों जल्दि याँसे इनके हाँ वहां कि तभ वहां पर गुंडे आ जाते और यहां पर सब की बीच में अच्छी काहशी फैटिंग हो जाती है यहां पर लुषीण कर रहा होता है कि तभी कोई सुमीन पर उनका पीछा कर रहे होते हैं तुमने पहले प्याई क्यों नहीं की तुमने पूछा क्यों नहीं पूछा क्यों नहीं दो तुम सीट Πर टाइड बेठो और यहां पर लुशीन कारके एक्सिडेंट करवा देता है और कार्या पर रुप जाती है और दोनों आज से भाग जाते हैं और गार्डन में जाके छुप जाते हैं उन्ड़ा कहता है मेरे ख्याल से ज़्यादा दूर नहीं गए होंगे चलो उससे हम देखते और वासे चले जाते तब शु सिरिमस करो में अगर ठीक हो गया तो फिर तुम ऊसे शादी करोगी ठीक है इस पर शुमें कि प्रॉमिस करते हैं और तभी यहां पर बेहुश्चों चाहता है वह देख अपर चिलाने लगती कि तभी वहांँ पर सेकेटरी पर आ जाता है अगे हम देखते हैं जहां पर लुशीन को अपर नहीं सकती आप पर काफी घबराई होती कहती तुम्हें मेरा नाम जानना है ना और यहां पर लोशीन को उस्पिटल लेकर जाया चाहता है फिर आगे हम से देखते शुमिन के घर का जहां पर कहते हैं लुषिन ने कहां कि उससे प्यार करता है लेकिन उससे यह नहीं परता कि मैं उसकी वाइफ हुई जाने के बाद हो क्या करेगा चाहिए जो पर उसको कितनी जाता चोटी लगी ह सब मेरी वजह से हुआ है ठीक है मुझे मिलने चाहती फिर आगे हम सिंदिक ऑस्पिरल का जहां पर बोडिगार्ट के है आप अंदर नहीं चाह सकती इस पर शुमिन कहती मिस्टर लू की वाइफ हूं इस उनके बोड़गार्ट के है और कहता है क्या मेरी जंगली बिली उस अब छोड़ा आप कैसे हो यह सब लूशिन शुमिन को पकरता है और कहता है कल रात मैंने कहा था ना कि हम बच गे तो फिर हम शादी करेंगे इस पर शुमिन कहती हां लेकिन में और आप पहले से लूशिन कहता है हां मुझे पता है कि थोड़ा सा फास्ट हो गया है लेक प्यार के शादी के कुछ माइन ही नहीं होते शुमिन के हैं क्यों कि मेरी वाइफ दोके से मुझे अपने बेट पर ले गई थी फिर रिपोर्टर उसको बिलाए था मीडिया को सारी पिचर्स को उसके पाद उसकी फैमली यानिक शू फैमली ने मुझे ब्लैक मिल करना स्टा के बास है शुमिन के हैती हो सकता है कि आपकी वाइफ इनोसेंट हो लुषिन के हैता है हो यह नहीं सकता है तीन साल से हो गायव है क्योंकि गलत करने के बाद उसकी हिमत नहीं मुझे नजरी मिलाने की लेकिन डोन टूरी मैं उसे पैसे दे दूंगा वो साइड हो जाएगी और फिर डेवास दे देगी और मैं तुमसे शादी कर लूँगा शुमिन केहती तुम जानते नहीं हो कि मैं हो कौन लुषिन केहता है कोई बात नहीं तुम आराम से बताना अपने बारे में और वैसे भी हॉस्पिटल है न तो फिर प्रपोस करना सहीं नहीं होगा मैं तुम इसने का कि मैं शादी के लिए हां करने वाल हूं लुषिन कहता है मेरा हाथ वो दर्द हो रहा है शुमिन कहती सौरी लगा क्या लुषिन कहता है लेकिन तुम मुझे गले लगालो सब कुस ठीक हो जाएगा इस पर शुमिन कहती ओके और लुषिन सुमिन को पकड़ता है और कह कहता है डोंट वरी में जंगली बिली में सब कुछ ठीक कर दूंगा अगर सीन देखते ही जब शुमीन कहती इतनी प्यार बड़ी लुशिन की बाते लेकिन अगर उसे पता चला कि उसकी पेशरों वाइफ में हूं जो से छोड़कर चली कहती और मेरी फैमिली ने इसका जाएगा कि महीं शुमीन हूं और मुझे कुछ बोलना भी नहीं पड़ेगा गुस्सा भी नहीं करेगा आगे हम देख देख कर लुशिन काफी हैप्य उतर के हैता है फैनली उसने डवास पेपर साइन कर दिये अब मेरी जंगली बिली को प्रपोस करने की बारी फिर आगे ह पर एक सुमीन ख़ते हैं तो अब का अपर किला घंख कर लिय Coach करता है अब अमति about और में गेंन का लिया ख॓आ और ओशियन वाली रिंग है न लिकिने मेरी हाथ में कैसे आई लुशन कहता है मैंने किस करते व्यक्ति मेरे पहले पेहना दिया था घृति तुम जानते नहीं हो कि मैं हून का नहींते है दोंटाल तुम्हें array second surprise इसी बात नenne कि मैं यवाइफ थे टुमने पैसे के लिए क्या नाम लिए जमीन और थे लुषीन यहां पर न मी से इट करते को क्या चिसी इक सब्सक्राइब अपनी वाइफ को हेट करते हैं तो फिर आप इस सब कुछ क्यों करें इस पर लुषिन गुस्से में कहते हैं अपना मूँ बंद रखो और तुम चलो यहां से आगे देखते हैं जा पर गुस्से में लुषिन कहता है तुमने अपनी एडिनिटी मुझसे छुपाई सिर्फ मु प्यार करना टक किया वह था आपको सच बताने का लेकिन गुस्से में तुमसे प्यार किया है वह काफी हर्ट होती है ठीक है और वहां से चली जाती आगे सीन गहर गांजापर कहती है मैं और लुषिन डिवास्ट ले रहे इस पर शुमिन की सुथिली मां की ती तुम ऐसा न की कि वारे के आप सबने मयरे पैसों के लिए यूजग यह हैं और डाडि आपने भी आपने मुझे कभी अपनी बेटी ही नहीं माना कै आप मंतरी मेरे सोचे ले मार लग दिये लगता है थे को से लेती हो हमरे क्या होगा उसके बाद शुमिन केहती है आप लुशीन से मेरे नाम पर पेसे नहीं ले सकती इस पर वोल शुमिन को मारने चाहती कि तब यह वहाँ पर लुशीन रोग लेता है और केहता है यह मेरी वाइफ है इससे टच मत करना शुमिन की सुतिल मा केहती मिस्टर लुशीन आप आपको कोई मीजरन स्टैंडिंग हुई है लुषिन कहता है मेरी वाइफ के साथ यहाँ आपर तीनों मिलकर बत्ते मेजी कर रहे हूं मैं खुद देख सकता हूं तब यह शुमिन की सोतिली बेन अपने मन में कहती है इतना हैंसम हस्बंड तो मेरा होना चाहिता है इसका कैसे हो गया और कहती मिस्टर लुषिन आप गलत समझ रहे है इसको जैसे डाट की इसी हालत हुई आप देख सकते हैं लड़की काफी जाता बत्तमीज है लुषिन कहता है हा मैंने देखा कि तुम तिलो मिलकर मेरी वाइफ को डरा रहे हो और जहां तक बात डिवास की तो यह डिवास नहीं होने वाला और वाइफी तुम चलो यहां से मतलब में कहता है तुम्हारी मर्जी उं Zahlen करो तुम्हारी मर्जी मैंसा नहीं होने दूंगा गर कि मुझे नहीं नहीं कर दो rę है कि उद्धा में कोई कियर नहीं है टेहां मैं समझ आपके पास दो पैसे कि कमी नहीं है यहां पर बास दोर लॉप कर देती है और कि नहीं हो सकता है तुम ऐसा वीचा नहीं कर सकते पर कुछ नहीं हो सकता और श фильм' किपा जाने लगता ऑख शिम्न के यहती देखो तुम ऐसा वेसा नहीं कर सकते यह जहां जहरु हो लेकिन इसका मतलब यह एक मरा जानद एसा वेसा करने के लिए तुम एक नबर की जूटी बिली हो इस पर शुमिन के थी क्या आप में जूटी बिली बन गई अगे देखते हैं जा पर शुमिन नीचे सोई होती हो देख लूशिन के था सच में इस पागल ने मेरी बात मान ली पतले में जो कोंग ये वो करेगी और यहापर शुमिन को उठा आता और बेट पर उसे सुला देता है कि तभी वहाँ पर शुमिन उसे खीशती है अपनी तरफ और यहापर दोनों की किस हो जाती है और शुमिन नीद में कहती है प्लीज मच जाओ तो यहापर लूशिन अभी भी प्यार करता है आगे हमसे देखते हैं मौर्नी कहाँ जा पर शुमिन कहती में यहाँ कैसी और यहापर कपड़े चेकर ने लगती लूशिन कहता देखना बंद भी करो मुझे जूट बोलन वाली बिली नहीं पसंद शुमिन कहती पहले तो यह मुझे जंगली बिली बोलता था और अभी मुझे जूटी बिली बोल रहा है और गेती में बेट पर कैसे आई लुशिन जूटूब ऑलतर कहता है तुम्हें नीद में चलने की आदत है और तुम खूदी बेट पर आकर सो गई शुमिन कहती क्या सच में लुशिन केता में कंपनी जा रहा हूं चलो मेरे साथ यहाँ पर डोर को उफन करता है शुमिन कहती क्या रात को तो ममी ने बार से लुख किया थे इसका मतलब तुम्हारे पास चाबी थी शुमिन स्मयल देता है और वहां से चला जाता है शुमिन काफी गसा आठी है और अग रहा है और तुम्हारे कपड़ को क्या हुआ लुशि कहती इस ने पहले मेरी इसल्ट की थी लुशन कहता है तुम दोनों मेरे आफिस में आओ कहता है क्या हूआ लुसी कहती है शुमीन ने मेरी वाइल्ड कैट की पेंडेंट की डिजाइन चुराई है और इमेरे साथ बत्ते में सी कर रही है लुशन कहता है शुमीन तुम कुछ कहोगी शुमिन के हैति चंगली पिल लिकी पेंटिंटी डिजैन का ऐडिया मेरा है और किसी के मुझे बार बारे सा बोलने से ऐडिया मेरे मन में आया था तो उस परसन की बात से इंस्पायर हो गई केहति क्या तुम पागलो कॉन पागल परसन तुमें वालड कैट कहेगा तुम पहले अपनी जगेट उतारो शुमिन कहती क्या तुम पागल हो गए हो लेकिन आप सब के सामने और वह भी मेरे साथ शुमिन अपने मन में कहती बेशरम कहीं का वाइफ के होते विए किसी को जगेट उतारने के लिए गह रहा है तुम पहना देता है और पर्फेक्ट च्छू टारो शुमिन को सब के सामने पबलिक मेंम आटले का ने करने के नहीं कौने के लिए तुम होती वह लोगो को फाये Christians के महाफी मागो भी यह wordt रिक्वेस्ट करते है लुशिन कुछ नहीं सुनता और वहां से गुसे मिलों से चली जाती है तब शुमिन कहती ये सब थैंक्यू लुशिन कहती है मेरी कपने मुझे पॉलिटिक्स बिल्कुल नहीं पसंद पर शुमिन स्मयाल देती है क्या कई तुम मुझे प्यार तो नहीं हो गया लुशिन कहती है प्यार मुझे वह भी तुम से भूल जाओ तो चाकर अपना काम करो और हमें तुमसाद घर चलूँगा इस पर शुमिन कहती है नहीं लुशिन कहती है ये मेरा ओडर है मैं तुमसे रिक्वेस्ट नहीं कर रहा है फिर आगे हम देखते हैं जब शुमिन की री तो ब्रैडल शॉप है शुमिन कहती है है मैं वेडिंग फोट लेनी है बिज्ट शुमिन कहती चियो लुशिन कहती है मेरी ममी ने कहा है तुई तो क्या तुम मेरी ममी को मना करोगी कि देखते हैं जहां पर लुशिन शुमीन को वेटिंग ड्रेस में देखता ही रही जाता है शुमीन के यहती मुझे पाता है कि में नाचुरली काफी जाधा ब्यूटिफूल हूँ लुशिन के यह तो मिसंद स्टैंडिंग है तुम्हारी और तुभी दोनों के यहां पर वियोगर चली चाहती हैं और तुम क्या कर ये चाहते हो न लूचिन कहते है तो में ठीक काफी एंबरसिंग लग रही है संते लुशिन गुसे में अपने जैकेट को पीचे पर फेक देता है से में कहता है तुमकों ज़्यादा ही सोचु है तुम्हें काफी इंबैरसिंग लग रही थी ना हमारी वेडिंग पीक तो देखो मिनने से ढग दिया और वहां से गुसे में चला जाता है तुम्हें शुमिन की हैती मुझे फोटो इंबैरसिंग नहीं लग रही थी बस मेरा फेस सही नहीं था कि इसने काख मुझे वेडिंग पीक से प्राबलम है हम दुसरी भी तपी क्या लगा सकते थे ना अगे हमसे देखते हैं लुशिन के ऑफिस का जहाँ अपने और शुमिन की फोटो की बातों के याद करकर काफी हैपी होता है और तवे शुमिन की बातों को याद करता है जहाँ पर कहती है यह फोटो का इंबैरसिंग है और आपर गुसा हो जाता है और कहता है शुमिन मेरे साथ रहना क्यों नहीं चाहती क्यों मुझसे प्यार नहीं करती मैं क्या करूं मुझसे प्यार करें और दिवियो कॉल पर कहता है शुमिन को मेरे कैबिन में भेजो और दिवियो थोड़ टाइम के बाद वहाँ पर वान आ जाती है उसे देख लुशिन केहता है तुम वान केहती में वापस आ गई लुशिन केहता है क्या तुम्हारा सबने पूरे हो गई वान केहता है फारले मुझे पता चल गया कि तुम मेरा सचा प्यार हो लुशिन केहता है पांच साल पहले इंगेजमेंट से पहले तुम अबॉर्ट चली गई थी जिन कंपनी के बॉस के साथ इसमें वान कहती सारी मेरी कलती थी मुझे इस बात का पश्टावा है अच्छा जीन कंपरी बैंक्रप्ट हो चुकी इसलिए तुम्हें पश्टावा हो रहा है वान कहती सौरी में तुमसे करते हूं गूंसे में किट आउट और मुझे पनी यहां तुम इस प्यार नहीं कहता है और तुम निकल यहां से इस पर वह नहीं किन देख मेंने कहा नहीं कि निकलो और तभी यहाँ वह पर शुमीना चिलाते हैं की कहते हैं ज़से में दक्का मारता है और वहाँ से गुसे में और वहाँ आशे। कर दोगी मैंने कुछ नहीं किया है इस बारShrah照 में घुती तुम धूकर बाज हो और वहाँ से जिनके तो सुमीन मेरी बात तो सुनों कि हमसी देखते हैं जाप सेकेटरी कॉल पर कहता है मिस्टर लुशिन की वाइफ हमारी कंपड़ी में जॉप करती और इस सारी बाती है इंप्लॉई सुन कर काफी शौक हो जाती है फिर आंगे देखते हैं जहां पर मैंजर कहता है यहीं सच बताना पड़े मेंजर के तयान से एम सॉरी मैं हमें नहीं पता था कि आप प्रिजिडेंट की वाइफ है यह सुनकरियान मन में कहते हैं लगता है सच में सब पागल है लेकिन क्या फ्रक पढ़ता है मेरी शादी तो लुशिन से हो नहीं वाली है ना आज नहीं तो कल में इस कंपने की प्रिजिडेंट बनी चाहूंगी अब कहां बैठना चाहेंगी शुमिन की डेस्ट की तरफ इशाड़ा करती है और यहां पर सब शाखों चाहते फिर कहते अच्छा यह तो नकली है ना तो यह शुमिन की हैती नहीं यह असली है इस पर मौन की थी कमान हमारी कं पहना अलाव नहीं है और तुम्हारे इतनी हैसे इतनी की 200 मिलन की तुम रिंग पहनो लेकिन तुमने जूट बुला है तो फिर इस रिंग को तुम निकालो और यहां पर सब को इसके हाथे में से रिंग निकाल फेक देता है नीचे गिर जाते हैं तुम सब पागल हो तभी वान किते डॉंट वरी मेरे घर आने के लूँ मैंशन में मेरी कई सारे जूट पढ़ी मैं तुम्हें दे तूंग यह तुम आपका घर देख पाते हैं इस पर वान किते नेक्स टाइम में तुम सब को ले चलूंगी इस पर शुमन के ती नहीं आज तो कंपनी का हाफड़ है जाओ है उसकी मॉम की ते हुआ इसकी ते है तुमें क्या काम सब कर दोझ तबढ़ में तुमिसेंद किन दोर को कर तो नहीं चल रहा सेकेटरिस से कहता है आज की मेटिंग कैसल करों में घर जा रहा हूं फिर आगे हम से देखते वान का अज़ा पर अपर अपर नोटां की कंटिनीव करते लुशन की वाही पनने की और केती तुम सबने तो कभी जिंदिगे में किसी अमेरों का घर नहीं देखा होगा ना देख लो ध्यान से तो भी शुमिन केती क्या तुम शूर हो कि ये घर तुम्हारा है तो वान केती ऑफकॉंस वह तो कि मेरे हस्परेंटे रात कोई अपना कोट फेका था वांसे वह भुलके में हटा देती हूं और तभी हाँ आपर शुमिन चिलाती है नहीं कि तभी वान फोटो पर से जैकेट को हटा देती है और आपर सब कोई शुमिन और लुशिन की वेडिंग पिक को देख लेता है अभी वहाँ आप लुशिन चिलाती व्यादर के तो शुमीन तुमने मेरे प्यार कुम्री रिंग को फेक दिया उप्लाइस को देखके तब यह सब क्या है शुमीन के थी मैंने आपकी रिंग नहीं फेकी लेकिन आपके तो मीटिंग थी ना लुशिन के था है ना रहने पर हो चुके हैं लेकिन वान तुम अब तक सुधरी नहीं और यहां आपर शुमीन को रिंग पहना आता है और केता है रिंग में तुम्हारे लिए स्पेशली ओडर की थी माना कि तुम्हारे पसंद नहीं है लेकिन इसकी प्राइस 200 मिलिया ने तो फिर तुम कम से कम पैसो की के तो तुम है कच्रे में इस तरह नहीं फेक सकती की मैंने नहीं फेकाए इसने के तैंट नहीं गत्ते तुम सब खेबको बूले यूमिन को भूले करोगी उसको तुम्हें राइट मिल गया उसमिन कें सभी हम सब गलत थे हं अंधे थे इसमर में कंप सुछी कोई आपसे बाद लोड़ी लड़की ये दोकी बाधे इसमें तुम्हें अपने बेट पर ले गई थी एक नुम्हें केहते हैं पर वेज चलाता चाहिए इससे बात कुरी है वाइफ है ये देखकर वान गुसा हो जाते है और शुमिन को मानने चाहते हैं सब वोच तुम्हारे वीं जैस से हुआ है तुम्हारे और शुमिन की वीच में अभी प्यार नहीं और तुमसे प्यार नहीं करते हैं यह उसपर बोला शादी करने क्लिए लेकिन वह भी तो शादी क्लेए नहीं थी पारे बीच में बस कुछ गलत फैमी है और मुझे विश्वासी को मुझे से प्यार करती और उसे मना रहा हूं समझी तू और वहां से गुसे में चला जाता है उसके बाबा कहते हैं मैंने तुम्हारा सोतेली मा के कहने पर तुम्हें शादी के लिए फोर्स किया मान तक मैं दूसरी शादी की और मैं तुम्हारे फिलिंग से कभी केर नहीं के लेकिन मुझे अपनी गलती का पश्तावा है लू फैमिली के कॉंट्रेक्ट के लिए मैंने अपनी सेकेंड वैक पे कहने पर तुम्हारे शादी करवाए थे लेकिन मैं अपनी गलती ज़रूर सुधारूंगा और मैं तुम्हाले एक परफेक्ट हस्बेंड को जूँगा दूस चाहते तो ठीक है तुम दूस ले सकती हो तुम्हें कोई प्रेशराइज नहीं करेगा और इस सारी बात इसकी उस होती लिए मा सुनती है और काफी गुसा हो जाती है केते अपनी बेटी से इस बाप बेटी के प्यार को तो खत्म करना होगा जैसे मैंने उसकी मा को कारक्सिडेंट में मार डाला था इसकी बेटी केती किया आपने शुम्हें की माम को कारक्सिडेंट में मार डाला था इस पर उसकी मा केती हाँ इसमें कौन सी बड़ी बात है जब दूसरी शाधी करनी थी ना और तभी इस सारी बात इस शुम्हें की डैट सुन लेते हैं गुसे में कहते हैं क्या तुमने मेरी वाइफ को मार डाला और आप उसे थपड मारते हैं और कहते में तुमने नहीं छोड़ूंगा और तभी यहाँ पर गुसे में शुमिन के डैट को स्वीडियो से धक्का मार देती हैं और आप उनके सीर पर काफी तेज चोट लग जाती है और तभी वहाँ पर शुमिन भागते वाद एक तेज डैट क्या हुआ और यहाँ पर वो अपने डैट को देख चिलाती हैं और आगे अपने डैट के पास बैठी हो तो उनके हालत काफी खराब होती और यहाँ पर उनको कॉल करते लेकिन उसकी बात नहीं हो पाती शुमिन के ते क्या वो मुझे बात भी ने करना चाहता और थभी हम देखते यान को जिस्के हाथ मेंमें लुषीन का फोन होता है और यहाँ पर शुमिन के काप कर देथी हैं और एक्क ठ्ट मेरे शुन के साथ क्या कर रही हो यहान के ते तुम आज़ा पून मुझे welcoming है की मेरा है तुम यहाँ भूल गे शायद लोशीन कहता है तुम लास्ट बार बता देता हो कि तुम मेरी वाइब से दूर है ना समझी तूम और वहां से कोई से में चला चाहते है तुम मेरी हल्प करो तुम मुझसे प्यार करते हो ना होटेल का तुम कल से घर ने आई ना कोई कॉल शुमिन कहती है मुझे ब्लेम कर रहे हो शुमिन मन में कहती है तो डिवास की पेपर होंगे ना कर देती है तो माम का लवर है यह प्रूफ है कि उसने तुम्हें मॉम का एक्सिडेंट करवाय था यह सब कुछ तुम्हें मेरे डैड हो तो ऑस्पिटल में चल्दी चलो लेकिर उसकी डैड नहीं होते हैं देखते हैं चुमिन की डैड की कंपनी कहां जो आप उसकी सोतिली मा क कहती है मेरे रस्बंट के तरवित खराब तो आंसे बिजनस को में संभालने वाली हूं और तुम बताऊं वाना मैं तुमें पूलिस में बहुए तो और यह पर दोने की बहस हो जाती है तर इसकी सतेली बैन केहती है वह दूसरी रूम में है यह दो यह उससे एपने डैड मि में जाती है और आपको मडर के केस में पहन भी चली जाती है फिर आगर शुमिन के है मैं मिस्टर शुकी बेटी होने के नाते इस कंपने की निव प्रसेडेंट हूं तो यहां पर सब कोई सोचने लगता है तर भी लुषिन केहता यह मेरी वाइफ है और लू फैमली की बॉस तो ना कहने इतना होने के बाद तुम मुसे पूछ रही हो मैं तुमसे नहीं तो किस से प्यार करूंगा के लेकिन वाण की बारे में क्या अलुषिन के है ता वो मेरा पास्ट थी और तुम मेरा प्रेजेंट और फ्यूचर भी हो शुमिन लूशिन को कॉल आता है हम से नेखते होटल रूम का जहाप लूशिन भ्योश होता है उसका से केट्री कहता है मैंने इसे नशाद देता है इसे होश नहीं आएगा इस पर वान कहते है तुम्हें जो करना था तुमने कर दिया अब तुम यहां से चले जाओ फिस से मैं कहता है क्या मैंने हमेशे तुम से प्यार किया और वान तुम तुमने हमेशे मेरा यूश किया है वान कहा है ते यह लूशिन अमीरे और मुझे इसके बेट पर जाना है जब बाद मैंने गुंडे भी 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 भीजती से मारने के लिए लिकिने बच गया और यह सब कुछ मैंने बस बाने के लिए क्या क्योंकि तुम लुषिन के वजास रह था है उसे होशाह जाता है तो यहाँ पर सेक्रेटर को थपड मारता है इस UK कहता है मैं तुम छोड़weg थी कि तव navigation आजाते हैं और कहते एं मेरे स्पर्ण्ट से दूर रहों और वहां से स्कूरेटरी को लेकर चले जाती है और वान को भी तवसकर स्कूर्ब करते हैं मैं ठीकता है है अब क्या हम दोने ने रात भर सब कुछ के लगे लुषिन पहते हैं ल लेकिन हो लेकिन चुरह सब कहते हैं हैं ज़्याह नों प्याहरा किस्वाला वीटिंग फोटो शुट कर वामो प्यारा की जहांести कहता है वाइफी घर चलो श्रूमन कहती तुम गराच चुकर अब तुम आराम करो नहीं नहीं श्रूमन के बारे में क्या मुद्ध आफी सुवर्ड हेथज़ को रुख काम या shifting पिर तुम डिसाइड करो तुम गुड मैन हो या नहीं और यहां लुषिन जाता है पार्क में जहां वो शुमीन के प्रपोजल को देखता है करते है यह सब क्या है यह मैंने काफी ज्यादा परशान किया है वह किन मेंने सब की त्यारी भी झारी तुम्हारे लिए निक पहना और नहीं भी केक में थी औंदे मुझे केट खा लिया ऊटरी में रिंग पåम नुगे कुमीन के थी मैं सच पिए है मैंने केक में रिंग छुपाई थी यहां कि खाते समय के पहले में रिंग पर चाती है शुमिन कहती मैं तो मरी जाती फानली तुम्हें होश आ गया शुमिन कहता है वाइफी कहता है तुम मुझे मारना चाहती हो इस मुझ पर से हटो शुमिन कहती तुम ठीक तो हो ना शुमिन कहती डोंट वरी मैं इसे अच्छे से वाश किया देको कितना साफ है यह यह देखो इस कूपल मैंने स्पेशलिस का की डिजाइनिंग की है और यह रही मेरी रिंग हम दोने की रिंग मैचिंग लगेगी हम परफेट कपल लगेंगे और यहापर लुशिन को रिंग पहना आती है लुशिन कहता है वाइफी थैंक यू सो मच रहापर दोने काफी हैपी होते फिर आके सी देखते ओफीस का जहापर लुशिन अपने रिंग का शोओ आफ करता है ड्रेवर से कहता है हमारी कार थो ठोड़ी ओल्ड हो चुकी है न इसे तो सपेशल होना ही थाना तुम क्या कर रहे हो इस पर रिंग पर स्क्राच के से आ सकते हैं वाव कि इतनी ब्यूटिफुल लग रही है इस पर लुशिन के रहा है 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 यह मेरी वाइफी ने मुझे किया है सेक्रेटर केता है सच में काफी ज़्यादा ब्यूटिफुल और सारी बाते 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 शुमीन देखती है तो फिर आगे हम से नेकते मिटिंग रूम का जहां पर लुशिन प्रेजिटेशन के समय भी सबको में रिंग दिखा रहा होता है यहां पर मिटिंग रूम में सब बाते करते हैं और उसके बार में पुछते हैं लुशिन के हैता है मैं क्या करूं मैं किसको भी दिखाना नहीं जाता है लेकिन इतनी ज़्यादा स्पेशल है कि किसी की भी नजरिस पर से नहीं हट पाती उसके प्लाइस कहते हैं काफी ज्यादा ब्यूटिफूल है लुशिन के थी हैं ये कंपणी है मैंने बस तुम में एक रिंग दी है विश्वाफ क्यों कर रहे हों के तर क्या यह सिर्फ रिंग नहीं है तो मैं अधिया दर करता है और हम प्लस चलाते हैं O.M.G संते शिमने आपर शाय फिल करती और सी स्मेल के साथ यहां पर इस लॉस्टर की हैपी एंडिंग हो जाती है तो अफिर वीडियो पसंद आए हो ते लाइक, सिस्क्राइब, कमेंट और शेर अलसो ते मिलते हैं नेक्स लॉस्टर में थैंक्स वाचिंग डियर